Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आईपीयू यानी इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के MBBS, bds, BMS, bhms और बीएससी नर्सिंग में 22 सेशन में admission के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। यानी कि जो कैंडिडेट 2022 में admission लेना चाहते हैं तो वो अभी registration कर सकते हैं। तो जिन कैंडिडेट ने इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास दिल्ली से पास कर रखी है वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं और उन कैंडिडेट को अभी registration करना है। हालाँकि ये registration नीट रिजल्ट के बाद भी ओपन होते हैं, मगर सिचुएशन बदल भी सकती है, इसलिए अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो अभी registration कर दें। तो जो कैंडिडेट आर्मी बैकग्राउंड से हैं, यानी कि जिनके पेरेंट्स आर्मी में सर्विस कर रहे हैं या फिर रिटायर्ड हो चुके हैं और वो एसीएमएस यानी army college of medical sciences new Delhi में admission लेना चाहते हैं, वो भी इस registration के लिए एलिजिबल हैं। उनके लिए दिल्ली से इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास पास करना जरूरी नहीं है। इसके लिए registration की लास्ट डेट 30 अप्रैल 22 रखी गई है और इसकी registration fees 1200 रुपीज है। counseling के समय counseling के लिए अलग से fees डिपॉजिट करनी होती है, वो 1000 रुपीज होती है। अब मैं आपको course वाइज डिटेल बता देता हूं। वो सबसे पहले हम bds सॉरी MBBS की बात करेंगे तो आईपीयू के अंडर MBBS की 5 कॉलेजेज एफिलिएटेड हैं, जिसमें वीएमएमसी और आर, आरएमएल की counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाती है। और इसमें जो बाकी कॉलेजेज हैं, बाबा साहिब है, एनडीएमसी है, एसीएमएस है, इनकी counseling आईपीयू द्वारा करवाई जाती है। इस इन सभी जो MBBS के कॉलेजेज हैं इनमें सभी में नीट स्कोर पर ही admission होगा, यानी कि जो नीट 22 का एग्जाम लगेगा उसमें जो स्कोर आएगा उसी स्कोर पर इन कॉलेजेज में admission होगा। bds की बात करें तो आईपीयू के अंडर ईएसआईसी डेंटल कॉलेज रोनी का आता है, जिसकी counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाती है। इस कारण आईपीयू में bds के लिए registration नहीं करना है। इसके admission भी नीट 22 स्कोर पर ही होंगी bds के लिए भी। बीएमएस और bhms course के लिए admission भी नीट स्कोर पर होता है और आईपीयू के अंडर आने वाले आयुर्वेदा और होम्योपैथिक कॉलेजेस की 85% state quota की counseling आईपीयू द्वारा करवाई जाती है। 15% all india quota के लिए ये counselling double A triple C द्वारा करवाई जाती है। अब बात करें बीएससी नर्सिंग की, अब बात करते हैं हम बीएससी नर्सिंग की। तो इसमें बीएससी नर्सिंग की जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी की नर्सिंग कॉलेजेज हैं, इनकी counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाती है। बाकी सभी दिल्ली के अंडर आने वाली government और private नर्सिंग कॉलेजेस जो आईपीयू के अंडर आती हैं, उनकी counseling आईपीयू द्वारा करवाई जाती है। इसके भी admission नीट स्कोर 22 के अकॉर्डिंग होंगे। अब हम इसमें बात करेंगे कि इसमें आपको admission सॉरी अप्लाई कैसे करना है। तो इसके आप वेबसाइट पर I P U dot A C dot in पर जैसे विजिट करेंगे तो यहाँ पर admission 22 23 लिखा है, इस पर अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन ब्राउचर देखना चाह रहे हैं तो फॉर जनरल प्रोग्राम्स पर क्लिक करना है, तो ये इंफॉर्मेशन ब्राउचर डाउनलोड हो जाएगा, आप इसको रीड कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए अप्लाई ऑनलाइन पर यहाँ पर क्लिक करना है। तो जैसे ही अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे, G G S I P U registration 22 पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ ऊपर ही ऊपर ऑप्शन मिलेगा रजिस्टर्ड कैंडिडेट का। अगर आपने ऑलरेडी registration कर रखा है तो रजिस्टर्ड कैंडिडेट पर साइन इन पर क्लिक करना है, अदरवाइज न्यू कैंडिडेट registration पर क्लिक करना है। तो इसके बाद में आगे आपने इंस्ट्रक्शंस फॉलो करते हुए आगे इस फॉर्म को कंप्लीट कर देना है, fees डिपॉजिट करनी है, उसके बाद में प्रिंट ले लेना है। प्रीवियस ईयर के स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस से का वीडियो आप देख सकते हैं चैनल सर्च करके कि किस प्रकार से ये फॉर्म अप्लाई करना है। तो आप Chopra education का चैनल सर्च कर लें, उसमें IPU step by step registration का आपको वीडियो मिल जाएगा। उसमें मैंने पूरा समझा दिया है कि किस प्रकार से हमने ये registration करना है। तो ये जानकारी थी आईपीयू के application form के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।